बारसोई प्रखंड अंतरगत मौलानापूर में चोरों ने बीती रात एमाजॉन की ओफिस में शोरी की घटना को अंजाम दिया मामले की जानकारी देते हुए अमाजॉन आफिस के टीम लीडर मौहमद श्रहजादा ने बताया कि बीती रात उन्होंने अपने टीम के साथ आफिस बंद किया था जिसके बाद सुबह जब आफिस आए और शटर खोला तो पाया की सामान बिखरा पड़ा था और चोरों ने दुकान के पीछे के जट से चड़ कर चोरी की घटना को अंजाम दिया चोरों ने ओफिस के अलमीरा में रखे लापटॉप, स्कैनर, 40,000 रुपए कैश, सही तकरीबन 120 पाकेट डिलिवरी सामान की चोरी कर 9211 हो गए मैं यहां से मतलब मेरा और मेरा टीम दो सुपरवाइजर, रात में दस साज जसक्याइज पास ओफिस बन गरके यहां से गाई थे और मेरा एक सुपरवाइज शूटी पर टिला गया था और बिसा सुपरवाइज का बीमान था जो हमको यह ओफिस आके फुनना परा मॉर्णिंग छे विचे में आफिस को लें जैसे हम आफिस को लें तो समान बिक्रा हुआ दिखा और फिर मेरा नजर कैमरा पर गया लेकिया चोड़ी करके लेग गया है और ओफिस का लैप्तॉप था इस्कैनर वगरा सब था वो सब को चोड़ी किया गया है और 40-45 जर कैस था वह भी लेके गया है और यह पीछे से नो तो चोड़ गुशाता और पीछे का मतलब है सीरी गर है सीरी घर के उपर का दर्वाज दो दर्वाजे को तोर के चोड़ मतलब गुशाता है इधर घटना के जौनकारी मिलते ही बारसोई प्रशासन घटना स्थल पर पहुँची और ज्वाज़ा लेते हुए चोड़ की तप्तीश में जुट गई है मुहमद मुनारूल चाइम्स नियूज बारसोई मुई बारसोई प्रशासन घटना स्थल पर पहाज़ा लेते हैं